नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं Big News Banka की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। गोतियारी विवाद में कट्टा लहराकर अपनी हनक दिखाना एक युवक को महंगा पड़ गया। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने देसी कट्टे के साथ युवक को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार युवक का नाम शिव शंकर सिंह उर्फ शंकर बिहारी है। घटना banka जिला अंतर्गत शंभूगंज थाना क्षेत्र के वंशीपुर गांव की है। पुलिस के अनुसार शिवशंकर सिंह उर्फ शंकर बिहारी शंभूगंज थाना क्षेत्र के वंशीपुर गांव का रहने वाला है। उसका अपने चचेरे भाई के साथ विवाद चल रहा है। शनिवार की रात अशोक सिंह की पुत्री शौच के लिए गई थी। इसी दौरान शिवशंकर सिंह उर्फ शंकर बिहारी अपनी हनक दिखाते हुए देसी कट्टा हवा में लहराने लगा। शिवशंकर उर्फ शंकर बिहारी के इस रवैये की सूचना अशोक सिंह ने पुलिस को दी। सूचना मिलने के बाद अवर निरीक्षक इंद्रदेव राय सशस्त्र बल के साथ बंसीपुर पहुंचे और मौके पर देसी कट्टा के साथ शिवशंकर उर्फ शंकर बिहारी को गिरफ्तार कर लिया। थाना अध्यक्ष पंकज कुमार राउत ने पुष्टि करते हुए बताया कि गिरफ्तार युवक शिवशंकर उर्फ शंकर बिहारी के विरुद्ध दो मामले थाने में दर्ज किए गए हैं। अशोक सिंह ने जहां उसके विरुद्ध मारपीट का मामला दर्ज कराया है, वहीं अवर निरीक्षक इंद्रदेव राय ने उसके विरुद्ध आर्म्स एक्ट का मामला दर्ज कराया है। थाना अध्यक्ष के मुताबिक गिरफ्तार शिवशंकर सिंह की किसी भी प्रकार की आपराधिक पृष्ठभूमि की भी कुंडली खंगाल रही है। banka जिले के katoriya थाना क्षेत्र के कठौन पंचायत के तेलंगवा गांव में शनिवार संध्या पोखर में डूबने से दो बच्चों की मौत हो गई। मृतक में गांव के ब्रह्मदेव यादव की पुत्री शीनू कुमारी आठ वर्ष एवं सीताराम यादव का पुत्र गोलू कुमार सात वर्ष शामिल है। परिजनों ने बताया कि गांव के अन्य बच्चों के साथ दोनों बच्चे पोखर के बगल मैदान में खेलने के लिए गए थे। इसी दौरान पैर फिसलने से दोनों बच्चे पोखर में गिर गए। मौके पर मौजूद अन्य बच्चों द्वारा हो हल्ला करने पर परिजन सहित अन्य ग्रामीण मौके पर पहुंचे तथा दोनों को पोखर से बाहर निकाला। परिजनों द्वारा दोनों को katoriya रेफरल अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सक कृपा सिंधु द्वारा जांच कर दोनों को मृत घोषित कर दिया गया। banka जिले के amarpur थाना पर एक बड़ी कार्रवाई की गाज गिरी है। जिला पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार गुप्ता ने इस थाना की समीक्षा के बाद थानाध्यक्ष एवं थाना लेखक को सस्पेंड कर दिया है, जबकि इसी थाना के एक अन्य सब इंस्पेक्टर राजीव रंजन को लाइन हाजिर होने का आदेश दे दिया गया है। जिला पुलिस अधीक्षक की इस कार्रवाई से थाना स्तरीय पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। मालूम हो कि अभी सिर्फ दो दिन पूर्व ही banka जिले के चार थानाध्यक्ष इधर से उधर कर दिए गए थे। हालांकि इनमें से एक शंभूगंज के थानाध्यक्ष का तबादला गया जिले में हो जाने की वजह से वहां नए थानाध्यक्ष की पदस्थापना की जरूरत थी, सो वहां नए थानाध्यक्ष बहाल किए गए। बाकी के तीन अन्य थानों में थाना अध्यक्षों की अदला बदली से जिले के पुलिस महकमे में एक नया माहौल कायम हुआ। इसकी वजह यह भी रही कि इनमें से दो एक थानेदार वर्षों से अपने पद पर काजिब थे, जिस कारण उस थानों में पुलिसिंग पर शिथिलता का ग्रहण लग रहा था। इस बड़ी फेरबदल के बाद दूसरे ही दिन amarpur थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय एवं थाना लेखक राजेश कुमार के निलंबन तथा इसी थाने में पदस्थापित सब इंस्पेक्टर राजीव रंजन को लाइन हाजिर करने संबंधी एसपी अरविंद कुमार राय के आदेश से जिले के पुलिस महकमे में खलबली मच गई है।
एसपी अरविंद कुमार गुप्ता के अनुसार जिले के थाना स्तरीय पुलिस प्रशासन में गतिशीलता लाने सहित पुलिस प्रशासन को पब्लिक फ्रेंडली बनाने के उद्देश्य से ये निर्णय लिए गए। एसपी के अनुसार amarpur थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय इसलिए सस्पेंड कर दिए गए क्योंकि उनकी कर्तव्यनिष्ठा एक्टिव पुलिसिंग के अनुरूप नहीं थी, साथ ही पब्लिक के साथ भी उनका व्यवहार अच्छा नहीं था। इसी आरोप में amarpur के थाना लेखक राजेश कुमार भी सस्पेंड कर दिए गए। amarpur के ही एक सब इंस्पेक्टर राजीव रंजन को भी बहुत कुछ इसी तरह के आरोपों के अंतर्गत लाइन हाजिर कर दिया गया। एक साथ तीन अधिकारियों को हटाए जाने के बाद amarpur थाना को तत्काल अधिकारियों की जरूरत थी, सो त्वरित निर्णय लेते हुए एसपी अरविंद कुमार गुप्ता ने amarpur में नए थानाध्यक्ष की पदस्थापना कर दी है। इस संबंध में शनिवार की देर रात एसपी ने जिलादेश भी जारी कर दिया है। एसपी अरविंद कुमार गुप्ता द्वारा जारी जिलादेश के अनुसार Fullidumer के थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली को amarpur का नया थानाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जबकि banka थाना में पदस्थापित अवर निरीक्षक आलोक कुमार को Fullidumer का नया थानाध्यक्ष बना दिया गया है। इसके अतिरिक्त सुइया थाना में पदस्थापित थाना लेखक सहायक अवर निरीक्षक अजय कुमार को amarpur का नया थाना लेखक नियुक्त किया गया है, जबकि अनुसंधान इकाई Katoriya में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक विपिन प्रसाद यादव को सुइया थाना का नया थाना लेखक नियुक्त किया गया है। banka जिले के amarpur व्यापार मंडल परिसर स्थित राइस मिल में पांचवी बार आग लग गई। ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार शनिवार की अर्धरात्रि मिल से आग की लपटें उठती देख ग्रामीणों ने इसकी सूचना व्यापार मंडल के निवर्तमान अध्यक्ष सुभाष कनोडिया को दिया, जिस पर सुभाष कनोडिया ने बीसीओ अशोक दास को सूचना दिया। सूचना मिलने पर banka जिला से अग्निशमन वाहन घटनास्थल पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। मौके पर अग्निशमन विभाग के प्रधान अग्निक अमरेंद्र कुमार सिन्हा ने बताया कि धान की पुंज के अंदर आग लगी हुई है, जिस पर काबू पाने के लिए मिल में स्थित धान का बोरा हटाना पड़ेगा। मजदूर नहीं रहने की वजह से धान का बोरा नहीं हटाया जा सका है। बताते चले, पूर्व में व्यापार मंडल के अध्यक्ष के द्वारा करोड़ों रुपये का घोटाला किया गया था, जिसको लेकर न्यायालय में केस चल रही है। न्यायालय के आदेश पर मिल को सील कर दिया गया था। आज बराबर मिल में आग लगने से ग्रामीणों में चर्चाओं का बाजार गर्म है। banka जिले के amarpur थानाध्यक्ष के रूप में रविवार को मोहम्मद सफदर अली ने पदभार ग्रहण किया। पदभार ग्रहण करते ही नए थानाध्यक्ष ने स्पष्ट शब्दों में कहा कि अवैध खनन रोकना ही हमारी पहली प्राथमिकता होगी। किसी भी सूरत में अवैध खनन नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने बताया, अवैध खनन के साथ साथ अपराध पर अंकुश लगाना भी मेरी प्राथमिकता होगी। मौके पर amarpur शहर के सामाजिक कार्यकर्ताओं ने बुके देकर नए थानाध्यक्ष का स्वागत किया। वहीं पूर्व थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने फूलों का गुलदस्ता देकर नए थानाध्यक्ष को बधाई दिया। Katoriya थाना क्षेत्र के हड़हाड़ पंचायत बहंगा गांव के समीप नदी के जोर के बगल से रविवार को Katoriya पुलिस ने एक अज्ञात युवक के शव को बरामद किया। जानकारी के अनुसार दोपहर बाद किसी ग्रामीण ने जोर के किनारे पड़े एक युवक के शव को देखा। हो हल्ला करने पर अन्य ग्रामीण जुटे तथा घटना की जानकारी Katoriya पुलिस को दी। सूचना मिलते ही थानाध्यक्ष नीरज तिवारी सब दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे तथा शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया गया है। समाचार लिखे जाने तक शव की पहचान नहीं हो पाई है। banka जिले के amarpur में अज्ञात चोरों ने पुलिस प्रशासन को खुले।
आम चुनौती देते हुए दो दिनों के अंदर दो घरों में चोरी की घटना को अंजाम देकर लाखों रुपए की कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। पहली घटना शनिवार की रात्रि amarpur अस्पताल के समीप घटित हुई, जहां चोरों ने सुभाष Panjwara के घर से लाखों रुपए का गहने, कीमती बर्तन व अन्य सामान लूट कर फरार हो गए। सुभाष Panjwara भागलपुर गए थे। वहीं दूसरी घटना रविवार के दिन घटित हुई। जानकारी के अनुसार प्रखंड कार्यालय के समीप स्थित स्वास्थ्य कर्मी विकास तिवारी के क्वार्टर की खिड़की तोड़कर लाखों रुपए की गहने, कीमती बर्तन आदि लूटकर फरार हो गए। विकास तिवारी इलाज कराने दिल्ली गए हुए थे। घटना की सूचना मिलने पर स्वास्थ्य विभाग के एसीएमओ डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी घटनास्थल पर पहुंचकर स्थिति का मुआयना किया। घटना की जानकारी पीड़ित सुभाष Panjwara ने थाने में देते हुए अज्ञात चोरों के खिलाफ कार्रवाई की मांग किया है। banka जिले के Chandan थाना क्षेत्र के Chandan देवघर मुख्य सड़क मार्ग के कसई मोड़ के समीप असंतुलित होकर बाइक की दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से एक व्यक्ति गंभीर रूप से जख्मी हो गया, जिसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Chandan में प्राथमिक इलाज के बाद चिंताजनक स्थिति में देवघर रेफर कर दिया गया। गंभीर रूप से जख्मी युवक की पहचान गिरिडीह जिला के मंगरोडीह निवासी संजय गुप्ता के पुत्र सुबोध कुमार गुप्ता के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार सुबोध कुमार गुप्ता देवघर से banka जिला के साहेबगंज बाजार अपने नाना के घर जा रहा था। कसई मोड़ के समीप मुख्य सड़क पर बनाए गए स्पीड ब्रेकर पर तेज रफ्तार होने के कारण बाइक असंतुलित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें वह गंभीर रूप से जख्मी हो गया। घटना की सूचना मिलते ही थानाध्यक्ष Chandan रविशंकर कुमार व सनी मुखराम सिंह दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और एम्बुलेंस की मदद से इलाज हेतु उसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Chandan पहुंचाया, जहां प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर ए के सिन्हा ने प्राथमिकी उपचार के बाद गंभीर स्थिति को देखते हुए देवघर रेफर कर दिया। banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र के सलेमपुर गांव में आपसी विवाद को लेकर हुई मारपीट में महिला समेत तीन लोग जख्मी हो गए। जख्मी लखनलाल दास, सपना देवी एवं लव कुमार का प्राथमिकी उपचार रेफरल अस्पताल में किया गया। मामले को लेकर जख्मी लखनलाल दास ने बताया कि मेरे घर में बंधी मवेशी को जबरन सीताराम यादव खोल देता था, जिसका विरोध करने पर सीताराम यादव, गौतम यादव एवं चंदो यादव लाठी डंडा से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। जख्मी ने थाने में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई की मांग किया है। थानाध्यक्ष सफदर अली ने बताया कि आवेदन के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है। तो अब तक के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।